साथियों, क्या हो अगर आप जब सुबह आपकी आंख खुले और आप ऐसे आसमान में देखो और ऊपर से मछलियां आ रही हैं गिरती हुई, ऊपर से धड़ाम बारिश हो रही है, मछलियां गिर रही हैं, मेंढक गिर रहे हैं, हैं केकड़े हैं वो गिर रहे हैं, ये ऊपर से गिरे जा रहे हैं, गिरे जा रहे हैं, गिरे जा रहे हैं और आपको समझ नहीं आ रहा है ये हो क्या रहा है। मतलब आसमान से ऐसा होने लग जाए, और अगर ऐसा होने लग जाएगा तो बहुत सारे लोग बिल्कुल अचंभे में आ जाएंगे, बहुत सारे लोग डर जाएंगे, बहुत सारे लोग कहेंगे कि ये कुछ श्राप हो गया और दुनिया भर की चीजें हैं जो कि होती रहेंगी। पर मैं आपको बता दूं, ऐसा सुनने में लगता है कि सर शायद कहीं सुना है ऐसी स्टोरी, तो ऐसी स्टोरी सच है और ऐसी स्टोरी सच ऐसा नहीं कि एक बार हुआ है, कई बार ऐसा हुआ है कि आसमान से मेंढक, केकड़े, मछलियां हैं जो कि ऊपर से नीचे गिर रही हैं। हुआ क्या है, ये जो कहानी मैं आपको बता रहा हूं, Telangana में ऐसा ही हुआ है कि मछलियां ऊपर से गिर रही हैं, केकड़े गिर रहे हैं, ये एक तरीके की बारिश हो रही है। इसी को दोस्तों animal rain कहा जाता है, इसी को animal rain कहा जाता है। और ये जो animal rain है पहली बार नहीं हो रही, animal rain इससे पहले भी बहुत सी जगह देखी गई है जहां पर हुई है। अब सवाल ये कि ये ऊपर से आती कैसे हैं मछलियां, मेंढक आते कहां से कि ऊपर से आ जाते हैं, या कोई उछाल के फेंक देता है, कैसे फेंक देता है भाई, एक थोड़ी बहुत जगह थोड़ी ना है। तो मैं आपको बताता हूं दोस्तों होता क्या है। आप लोगों ने टोर्नेडो देखा हुआ है, खुद देखा भी होगा, वीडियोस देखी होंगी। तो जब आप टोर्नेडो की वीडियो देखते हैं तो आपको क्या लगता है कि वो टोर्नेडो जब घूमता है ऐसे गोल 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 गोल, तो इतना तेजी से घूमता है और इतनी पावर के साथ घूमता है कि बड़ी बड़ी गाड़ियों से लेकर बड़े बड़े ट्रक से लेकर इतनी पावर आ जाती है कि वो उसको भी लपेटे में ले लेता है और वो उसमें घूमने लग जाते हैं। जब वो कोई बड़ा टोर्नेडो होता है, यानी कि इतनी पावर होती है। तो जैसे टोर्नेडो होता है ना, ये टोर्नेडो होता है जमीन पर, जमीन पर मतलब मैदान वाले एरिया में, वहां टोर्नेडो हो जाता है। और यही जब बात होती है पानी में, जैसे कोई समुद्र है, समुद्र में अगर ऐसा करके कुछ हो जाता है, जैसे गोल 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 घूम रहा है, तो इसे बोला जाता है वाटर स्पाउट। क्या बोलते हैं? वाटर स्पाउट बोलते हैं। टोर्नेडो जैसा ही होता है, इसमें भी उतनी ही पावर होती है। तो जब किसी समुद्र में ऐसे ऐसे करके गोल गोल घूम घूम के घूम घूम के घूम घूम के इतनी पावर उसमें आ जाती है कि आस पास में रेंगने वाले सांप हो, मेंढक हो, मछली हो, सब उसके चपेटे में आ जाते हैं। चपेटे में घूम रहे हैं, घूम रहे हैं, घूम रहे हैं, घूम रहे हैं। जैसे जैसे धीरे धीरे समय बीतता है और उसकी पावर जब हल्की पड़ने लगती है, तो इसके इसके चंगुल में जो गोल गोल घूम रहे हैं ना वो जानवर, जो जितने भी है वो घूम रहे हैं घूम रहे हैं, उससे फिर छूटने लग जाते हैं। तो अगर घूम रहा है घूम रहा है, छूटेगा, धूम, मछली गई उधर, मेंढक गया उधर, वो गया उधर। तो जो आसपास के इलाके होते हैं वहां हर जगह इस तरीके की घटनाएं देखने को मिलती हैं और ये घटनाएं वहां के लिए कॉमन होती हैं। तो यही हुआ है Telangana में भी दोस्तों कि इस तरीके से जब एक वाटर पूरा पूरा स्पाउट हुआ, वाटर स्पाउट के बाद वहां पर सड़कों पर, घर के आसपास इस तरीके की जो मछलियां हैं, मेंढक हैं, केकड़े हैं, ये ऊपर से ऐसे नीचे गिरे। बारिश हो रही थी, दिखने में वहां पर तो साफ ऐसी लगता है वो यहां से थोड़ी ना आ रही, वो तो दस दस किलोमीटर दूर से आ रही है, जो पता ही नहीं चल रहा, यहां दिखने लग रही है और ऊपर से गिर रहे हैं। और ऐसी घटना अपने देश में क्या इससे पहले कहीं हुई है तो मैं आपको बता दूं, जरूरी नहीं होता कि वो समुद्र में ही ऐसी आए। जब ये आ, किसी भी तरीके का जब बहुत तेजी से हवा का बवंडर आता है ना, आसपास के तालाब तक में अगर तेज बवंडर वो गुजरा ना, तो उस तालाब में भी जो मछलियां होंगी ना वो भी गोल गोल घूम के आसपास के घरों में जाके गिर जाएंगे। कभी अगर ऐसा हो आपके आसपास तो पहले घबराइएगा नहीं, क्योंकि लोगों का अलग अलग कहना होता है, जो जितनी जिसकी जितनी समझ, तो लोग इसमें तो बहुत तरीके की बातें बताते हैं। कुछ लोग कहते हैं मछलियां जहरीली हैं, ऊपर से आ रही है, आसमान से आ रही है, और दुनिया भर की चीजें होती रहती हैं। तो फिलहाल मैं आपको बता दूं दोस्तों, पिछले साल की बात है, अक्टूबर में उत्तर प्रदेश में कितने लोग रहते हैं? उत्तर प्रदेश में एक जगह है दोस्तों, भदोही डिस्ट्रिक्ट। उत्तर प्रदेश में जगह है दोस्तों भदोही डिस्ट्रिक्ट। यहां पर भी सेम इसी तरीके का इंसिडेंट हुआ था कि कई सारी मछलियां थी आसमान से नीचे गिर रही थी। असल में वो मछलियां आसमान से नहीं गिर रही थी, आसपास के एरिया में जहां मछली है वहां से गया टोर्नेडो अगर गुजरा तो वही चीज ऐसे ऐसे करके फेंक फेंक के आती है, जहां लोगों को लगता है कि हाँ ये मछलियां आसपास ना होकर आसमान से गिर रही हैं। इनके अलावा दोस्तों और भी बहुत से इंसिडेंट है जो कि दुनिया भर में हुए हैं, जैसे कि 2005 में देखा जाए सो नॉर्थ वेस्ट नॉर्थ वेस्ट सर्बिया में ऊपर से मेंढक फ्रॉक्स हैं वो ऊपर से गिरे जा रहे हैं, गिरे जा रहे हैं, ये घटना देखने को मिली ओजाइसी टाउन में। दूसरा दोस्तों 2009 में टेडपोल्स देखे गए, वो गिर रहे हैं animal rain में, और उसे जापान में देखा गया। 17 में कैलिफोर्निया में देखा गया, मछलियां गिर रही हैं, बच्चे बाहर खेल रहे थे उन्हीं के ऊपर मछलियां गिरे जा रही हैं। इसमें बड़ी भारी चोट भी लग सकती है क्योंकि भारी भारी जानवर भी इसमें घूम सकता है। तो अगर कहीं अगर आपके आसपास मछलियां वछलियां गिर रही हैं थोड़ा दूर हो जाना, याद नहीं लाओ देखो मौज लेने चलते ओ वाह मछली आ रही ऊपर से, पट से मछली गिरेगी और खत्म, तो थोड़ा सा बच के, ठीक है। 2021 में भी एक ऐसी घटना है, तो इस तरह की घटनाएं देखी जाती हैं और यही घटना दोस्तों देखी गई Telangana में। आपको लॉजिक पूरा समझ में आ गया होगा, है ना। तो कहीं अगर आपको इस तरीके के कुछ दिखे तो उसके लिए आपको पता है कि असल में हुआ क्या है। animal rain दोस्तों इसी को ही बोला जाता है। animal rain नया टर्म आप लोगों के लिए जिनको नहीं पता उनके लिए होगा। अगर आप animal rain आज गूगल पे लिखते हो तो ये न्यूज आपको दिखने लग जाएगी animal rain में। तो animal rain वही रेन होती है दोस्तों कि वो वाले एनिमल सारे के सारे जो कि उड़ नहीं सकते सारे के सारे, वो यानी फ्लाइटलेस एनिमल होते हैं, वो ऊपर से जब नीचे गिरे वही animal rain कहलाती है। दोस्तों ये हमारे सामने है आज की न्यूज। न्यूज कैसी लगी आपको, सुन के कुछ नया सीखने को मिला तो मुझे बताना कि जी सर हम कुछ नया सीख गए हैं। और आप मुझसे जुड़ने के लिए एक काम कर सकते हैं, चैनल में दिया है सब्सक्राइब का बटन, नहीं सब्सक्राइब किया है चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर करना, सबको बता देना कि भैया देखो ANIMAL RAIN हो रही है और क्या होता है ANIMAL RAIN के पीछे का कारण। और सच में लोग क्या क्या सोच लेते हैं कि भारी बारिश हो रही है, ऊपर से इंद्र देवता नाराज तो नहीं हो गए, ऐसा कुछ नहीं होता है। ठीक है, पॉइंट सबको समझ में आया। मुझसे पर्सनली और जुड़ना है अगर आपको, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद डिस्क्रिप्शन में दोस्तों मेरा टेलीग्राम, मेरा इंस्टाग्राम, मेरा फेसबुक जुड़ा हुआ है और आप सब लोग मैक्सिमम लोग इंस्टा पर होंगे मुझसे, तो इंस्टा पर जुड़ जाइएगा, ट्विटर पे हो तो ट्विटर पर जुड़ जाइएगा, मुझसे पर्सनली कनेक्ट होना है जहां पर आप हैं बिल्कुल मुझसे कनेक्ट हो जाइए। चलिए दोस्तों बाय बाय, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।